दोस्तो हम इस बीडियो में IPL के तियास में सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाले प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे Top 10 Earners in IPL History ये सारे सीजन्स का मिलाके as a salary जो इनका माउंट बनता है उसकी हम इस बीडियो में बात करेंगे तो दोस्तो शुरुआत करते हैं नंबर 10 से तो नंबर 10 पे इस लिस्ट में जो प्लेयर हैं वो है दिनेश कार्तिक दिनेश कार्तिक ने IPL के तियास में टोटल 6 करोड 92 लाक की कमाई करी है और ये जो पैसे के figure हैं ये आई अन आर में है दिनिस कार्थिक ने अलग-अलग फ्रेंचाइजी के लिए क्रिकेट खेली है जो टोटल इनकी कमाई है ये चासी करोड बानमे लाक की है अगर नौवे नमबर के प्लेयर की बात करें तो इस लिस्ट में नौवे नमबर पे हैं सिकरधवन सिकरधवन ने टोटल आईपील से जो कमाई करी है as a salary वो 90 करोड 80 लाक रुपे की टोटल कमाई करी है और सिकरधवन भी अलग-अलग फ्रेंचाइजी से आपको केलते हुए दिखे हैं फिलाल वो पंजाब किंग्स के कैप्टन है और इनोंने टोटल जो कमाई करी है वो करी है 90 करोड 80 लाक रुपे की टोटल आईपील से अभी तक दोस्तो इस लिस्ट में जो आठवे नंबर के प्लेयर है वो है गौतम गंबीर गौतम गंबीर ने आईपील के तियास में टोटल 94 करोड 62 लाक की कमाई की है और गौतम गंबीर फिलाल किसी भी टीम के लिए नहीं खेल करते हैं उन्होंने आईपील के दो सीजन में केकेर को चेंपियन भी बनाया था अपनी कपतानी में तो यह है गौतम गंबीर इसके बाद जो प्लेयर है इस लिस्ट में वो है एवी डिवलियर ने आईपील के तियास में टोटल 102 करोड 51 लाक की कमाई की है एवी डिवलियर आईपील में नहीं खेलते हैं और एवी डिवलियर ने क्योंकि बहुत ही तगड़ा परफॉर्म किया है आईपील के लगबग हर सीजन में अच्छा ही करते थे वो तो उन्होंने आईपील से टोटल बहुत ही अच्छी कमाई करी है 100 करोड से उपर वाले कलब में एवी क्यार के लिए खिलते हुए आ रहे हैं और उनकी क्यार को चेंपियन बनाने में बहुत ज्यादा भूमिकार रही थी तो क्यार ने उनको उस हिसाब से पे भी बहुत अच्छा किया है तो वो भी 100 करोड से उपर वाले कलब में सामिल है इस लिस्ट में जो पांचवे नंबर प्लेयर है वो है रबिंद्र जड़ेजा रबिंद्र जड़ेजा ने आई पील के त्यास में टोटल 109 करोड एक लाक रुपए की कमाई की है बिंद्र जड़ेजा भी सीएसके के बहुत इंपोर्टेंट प्लेयर रही है और सीएसके को चेंपियन बनाने में बहुत बार उन सुरेज रहना भी अब रेटायर्मेंट अनांस कर चुके है अपना वह भी आईपील में नहीं देखने को मिलेंगे और सुरेज रहना ने भी सीएसके के लिए बहुत अच्छा परफ़ॉर्म किया है सुर्यज रहना ने भी आईपील में बहुत अच्छी इंकम की है 110 करोड 54 लाग की इनकी टोटल कमाई है सारे सीजन्स की मिला के, इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर जो प्लेयर हैं वो है ब्राट कोली, ब्राट कोली ने IPL के इतियास में टोटल एक सो तेतर करोड बीस लाग रुपए की कमाई की है, ब्राट कोली सुरू से ही RCB फ्रेंचाइजी के लि इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर जो प्लेयर हैं वो है MS धौनी, MS धौनी ने IPL के टियास में टोटल एक सो तेतर करोड चौरासी लाग रुपए की कमाई करी है, सारे सीजन्स की इंकम मिलाके, MS धौनी पहले सीजन्स में सबसे महेंगे कलाडी थे IPL के, और उन्हाने IPL मे हैं और भी भी CSK की टीम में बने हुए हैं तो उनकी जो ओवरॉल कमाई है वो 176 करोड 84 लाग हो चुकी है IPL से, इस लिस्ट में जो पहले नंबर पर प्लेयर हैं वो हैं इंडियन कैप्टन रोहिच सर्मा, रोहिच सर्मा पहले सीजन में डेकन चार्जर्स के लिए खेले थ हैं तो जो टोटल ओवरॉल कमाई है 178 करोड 60 लाग रोपय रोहिच सर्मा की होने वाली है 2023 का सीजन मिलाके, नंबर बन जो प्लेयर इस लिस्ट में हो गए हैं वो अब रोहिच सर्मा हैं, रोहिच सर्मा ने मुमे इंडियन को 5 IPL सीजन जताए हैं और सबसे सफल कप्तान है आई पील के तेयास के तो दोस्तो ये थे %100 सारे सीजन मिलाके तो अपने वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए थेंक्यू